आज मैं बताने वाला हूं दो ऐसे वर्ट्स जिनकी फुल फॉर्म हम दिन भर बोलते तो हैं लेकिन हमको पता नहीं होती है दोनों ऐसी चीजे हैं जो दिन भर हम लिखते भी हैं दिन भर उनको रिप्लाई में वेट्सप के त्रू फेस्बुक हर जगे हम लिखते रहते हैं लेकिन उनका जो फुल फॉर्म है उसके बारे में हमको जानकारी नहीं होती है ऐसी ही जानकारी मैं लेकर आए हूँ आज इन दो words के बारे में ऐसे ही interesting facts होंगे जो अगले वीडियो में होंगे ये पहला part है जिसमें ये सारी चीजें में बताऊंगा दोनों चीजें इसकी word meaning क्या होती है और इसकी full form क्या होती है हमारा पहला जो word है जो पहला word हम दिन भर बोलते हैं कोई भी message आया तब लिख देते हैं और short form में काम चलाते हैं बच्चों को भी इसके बारे में जानकारी लगे इस उद्देश से ये वीडियो में बना रहा हूँ सबसे पहला word है हमारा okay अक्सर हम confused रहते हैं कि okay लिखा तो जाता है लेकिन इसका meaning तो all right होता है meaning सब लोगों को पता होगा और इसका use भी अच्चा तरीके से पता होगा लेकिन मैं इसकी full form आज बता दूँ इसकी full form होती है all correct o l l k o r r e c t ये एक foreign word है जिसका meaning होता है all right और हमारा दूसरा ऐसा ही word है number number की full form जब हम लिखते हैं तो n u m b e r होती है short form जब लिखनी पड़ती है no और dot लगा देते हैं लेकिन कभी सोचते नहीं कि इसकी full form अगर full form बनानी होती तो number है n r से बनाते या n u से बनाते लेकिन उसमें o दूर दूर तक नहीं होता है यह full form मैं बताऊंगा यह number जो होता है number बना है no यानि कि numero से n u m e r o यह भी एक foreign word है जिसका meaning number होता है जो हम लोग रोज यूज करते रहते हैं तो इसका दूसरा जो हमारा word है number यह बना हुआ है no यानि कि numero से ऐसी ही डेट सारी interesting videos के लिए subscribe करें मेरा channel और इसका next part जो मैं लेके आऊंगा वह बहुत जादा interesting होगा उसमें मैं बताऊंगा कि एसी ही और कई चीजें हैं जो English में हम यूज करते हैं लेकिन उसका meaning हमको अक्सर नहीं पता होता है thank you so much